Hello everyone, welcome to Learner Bee. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम लोग देखेंगे क्लास नाइन्थ जो हिंदी की बुक है स्पर्श, उसका ये जो चैप्टर है चैप्टर सेवन है ना, चैप्टर सेवन है। चैप्टर सेवन जो है पद, पद जो है रायदास के पद, हम इसमें इसका पूरा एक्सप्लेनेशन देखने वाले हैं। तो देखिए स्टार्ट करते हैं, एक एक वर्ड का मीनिंग समझेंगे हम लोग और सब कुछ अच्छे से देखेंगे। तो क्या बताया गया है, अब कैसे छूटे राम नाम लट लगी, प्रभु जी तुम चंदन हम पानी, जाकी अंग अंग बास समानी। प्रभु जी तुम घन बन हम मोरा, जैसे चितवन चंद चकोरा। तो देखिए क्या है इसका मतलब, यहाँ देखिए अब कैसे छूटे राम नाम रट लगी, तो मतलब ये जो राम नाम की रट अब लग चुकी है ना, ये कैसे छूटेगी। अब तो जो ये भक्त हैं रायदास जी हैं, ये ईश्वर से कहते हैं कि आप तो हमारे पूरे मतलब पूरे शरीर में रमा सम मतलब बस गए हो। जैसे कि चंदन जो है पानी में जब घुलता है तो पानी से चंदन की महक आने लगती है, उसी तरीके से आप भी हमारे रोम रोम में बस गए हो। तो देखिए क्या कहना चाह रहे हैं इस पद में ना, कवि ने भक्त की उस अवस्था का वर्णन किया है जब भक्त अपने आराध्य यानी कि अपनी ईश्वर की भक्ति का रंग पूरी तरीके से अपने ऊपर चढ़ा लेता है। कवि के कहने का ये मतलब है कि एक बार जब भगवान की भक्ति का रंग भक्त पर चढ़ता है तो भक्त को भगवान की भक्ति से दूर करना फिर तो असंभव हो जाता है। मतलब भगवान की भक्ति का जब पूरी तरीके से रंग चढ़ जाता है भक्त पर तो फिर वो भक्त भगवान से दूर नहीं हो सकता। कवि भगवान से कहते हैं कि हे प्रभु, यदि तुम चंदन हो तो तुम्हारा भक्त, यही देखिए, यदि तुम चंदन हो तो तुम्हारा भक्त जो है वो पानी है। कवि कहते हैं कि जिस प्रकार चंदन की सुगंध पानी में बूंद बूंद, पानी की बूंद बूंद में समा जाती है, उसी तरीके से प्रभु की भक्ति भक्त के अंग अंग में समा जाती है। भक्त के अंग अंग में प्रभु की भक्ति जो है वो समा जाती है। फिर आगे कवि कहते हैं कि यदि तुम बादल हो, तुम अगर बादल हो तो तुम्हारा भक्त जो है वो मोर के समान है, जो बादल को देखते ही नाचने लगता है। जैसे चितवन चंद है ना, प्रभु जी तुम घन बन हम मोरा, मतलब तुम जो है अगर प्रभु तुम बादल हो तो हम मोर हैं और तुम्हें देख के हम बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं, नाचने लगते हैं। कभी भगवान से कहते हैं प्रभु यदि तुम चांद हो, यहाँ पर देखिए यहाँ पे बोलते हैं प्रभु यदि आप जो है ना, अगर आप चांद हैं तो तुम्हारा भक्त उस चकोर पक्षी की तरह है जो बिना अपनी पलकों को झपकाए चांद की ओर देखता है। तो हम एक ऐसे पक्षी की तरह हैं जो बिना पलक झपकाए चांद की तरफ देखता रहता है। अगर आप चांद हो तो ईश्वर। कवि भगवान से कहते हैं कि प्रभु यदि तुम दीपक हो, अगर तुम जो है दीपक हो तो तुम्हारा भक्त उसकी बाती की तरह है जो दिन रात रोशनी देता है।
कवि भक्त से जो है कवि भगवान से कहते हैं कि हे प्रभु, यदि तुम मोती हो तो तुम्हारा भक्त उस धागे के समान है जिसमें मोतियाँ पिरोई जाती हैं। तो मतलब अगर कवि कहते हैं भगवान अगर आप मोती हैं तो हम जो है वो धागे की तरह हैं जिसमें उन मोतियों को पिरोया जाएगा, यानी कि डाला जाएगा। उसका असर ऐसा होता है जैसे सोने में सुहागा डल गया हो, अर्थात उसकी सुंदरता और भी निखर जाती है। मतलब जैसे कि धागे की सुंदरता निखर जाती है ना जब उसमें मोती पड़ता है, इसी तरीके से भक्त की जो है, भक्त जो है ईश्वर की भक्ति में निखर जाता है। तो ये आगे कहते हैं है ना कि कवि रायदास अपने आराध्य के प्रति अपनी भक्ति को दर्शाते हुए कहते हैं कि मेरे प्रभु तुम, यदि तुम स्वामी हो तो मैं आपका भक्त, आपका दास यानी कि नौकर हूँ। फिर क्या कहते हैं वो कि प्रभु अगर आप स्वामी हैं तो मैं आपका जो दास हूँ, मैं आपका नौकर हूँ। तो इस तरीके की बातें कवि कहते हैं भगवान से। तो ये देखिए बास जो है ना, यहाँ पे शब्द बास, इसका मतलब होता है स्मेल। समानी का मतलब होता है बसा हुआ है, है ना। घन का मतलब यहाँ पे बादल है, मोरा तो मयूर यानी कि मोर है ना, चितवन जो है होता है देखकर, चांद, ये सब तो फिर आपको I guess ये सबका मतलब पता होगा, है ना। दीपक हो गया, आ, फिर हाँ सुहागा मतलब अच्छा, सो सोनी ही मतलब सोना, और दास मतलब सर्वेंट होता है। तो ऐसे भक्त करे रैदासा, तो मतलब अगर आप जो हैं ईश्वर भक्त जो है वो ईश्वर का क्या होता है, दास होता है, ईश्वर का नौकर होता है। इस तरीके की बात जो है रायदास जी कहते हैं कि ईश्वर की भक्ति में भक्त पूरी तरीके से लीन हो जाता है। आगे कहते हैं ऐसी लाल तुझ बिनु कौनु करे। तो इसका क्या मतलब है, देखिए इसमें क्या कहते हैं कि इस पद में कवि भगवान के महीना का महिमा का जो है ना वो बखान कर रहे हैं। कवि कहते हैं कि हे मेरे स्वामी तुझ बिन मेरा कौन है। वो कहते हैं कि भगवान आपके बिना मेरा कौन है, आपके बिना तो मेरा कोई है ही नहीं। मेरे स्वामी तुझ बिन मेरा कौन है, अर्थात कवि अपने आराध्य को ही अपना सब कुछ मानते हैं, मतलब कवि अपने ईश्वर को ही अपना सब कुछ मानते हैं। कवि भगवान की महीना महिमा का बखान करते हुए कहते हैं कि भर, कि जो भगवान हैं गरीबों और दीन दुखियों पर दया करते हैं। भगवान क्या करते हैं, भगवान गरीबों पर, दीन दुखियों पर, जो दुखी हैं उन पर दया करते हैं। और उनके माथे पर जो भगवान के माथे पर सजा हुआ मुकुट है ना, वो उनकी शोभा को बढ़ा रहा है। कवि कहते हैं कि भगवान में इतनी शक्ति है कि वे कुछ भी कर सकते हैं और उनके बिना, भगवान के बिना कुछ भी संभव नहीं है। तो कवि के कहने का तात्पर्य यह है कि भगवान की इच्छा के बिना दुनिया में कोई भी कार्य संभव नहीं है। कवि कहते हैं कि भगवान को छूने से जो है बुरा इंसान, यहाँ पे जैसे कि अछूत और इन सब शब्दों का जैसे थोड़ा ऊंच नीच की बात की गई है तो यहाँ पे मतलब किसी जाति प्रथा से ना हट करके एक तरह से आप समझ सकते हैं, ऐसे है कि जो ख़राब से ख़राब मनुष्य है, जिसको लोग दूसरे गलत समझते हैं, नीचा समझते हैं, भगवान की भक्ति से ना वो इंसान भी जो है ऊंचा उठ जाता है। तो कवि कहते हैं कि भगवान को छूने से अछूत मनुष्यों का भी कल्याण हो जाता है, क्योंकि भगवान अपने प्रताप से बुरे इंसान को भी मतलब जो भगवान की भक्ति में लीन है वो नीचा था शायद पहले, मगर अपने प्रताप से, अपनी कृपा से भगवान उसे भी ऊँचा उठा सकते हैं। अर्थात भगवान मनुष्य के द्वारा किए गए कर्मों को देखते हैं, ना कि उन मनुष्य की जाति को। तो जो जाति प्रथा के बारे में लोग बात करते हैं ऊंचा नीचा, तो जो ये कवि हैं ये कहते हैं कि भगवान जो है ना मनुष्य के कर्म देखते हैं, उसकी जाति नहीं देखते। कवि उदाहरण देते हुए कहते हैं कि जिस भगवान ने नामदेव, कबीर, त्रिलोचन, साध, है ना, अलग अलग जो ये हैं अलग अलग संत हुए थे, संत हुए हैं ना, नामदेव, कबीर, त्रिलोचन, साधन, सैन, है ना, ये सब जो हैं इन सब का उद्धार किया है। जिस तरीके से भगवान ने अलग अलग दूसरे साधु संतों का उद्धार किया है, उसी तरीके से कवि कहते हैं कि भगवान सबका उद्धार करते हैं। कवि कहते हैं, हे सज्जन व्यक्तियों, तुम सब सुनो, उस हरि के द्वारा इस संसार में सब कुछ संभव है। तो बेसिकली ये वाला जो है ना, इसमें कवि यही कह रहे हैं कि ईश्वर जो है वो कुछ भी कर सकते हैं, है ना, और ईश्वर के द्वारा सब कुछ संभव है। और यहाँ पे देखिए जो शब्द है ना, ऐसी लाल, लाल मतलब स्वामी, भगवान ईश्वर, कौनु, कौनु मतलब होता है कौन, गरीब निवाजू मतलब दीन दुखी, गरीब निवाजू, तो इसका मतलब है दीन दुखियों, दीन जो दुखी हैं उन पर दया करने वाले। गुसाई जो हैं वो उनको स्वामी, है ना, ईश्वर के बारे में बोला जाता है। माथे छत्रुधर है, माथे छत्रुधर है मतलब माथे पर मुकुट धरा है, इसका ये मतलब है। माथे छत्रुधर होता है माथे पर मुकुट धरा हुआ है। और छोती, जाकी छोती मतलब छुआछूत, इन सब बातों में भगवान कुछ नहीं विश्वास रखते हैं, भगवान तो हमारे कर्म देखते हैं, जगत के लोग चाहे कुछ भी कहते रहे हैं ना। और त्रिलोच नीचे हो ऊँचे हो ये भगवान नहीं देखते। गोविंदु, गोविंद तो ईश्वर होते हैं, है ना, त्रिलोकन मतलब तीनों जगह के जो नाथ होते हैं। तो इसमें भगवान जो है सबका जिन्होंने उद्धार किया है वो हमारा भी उद्धार करेंगे। तो ये हमारा चैप्टर का एक्सप्लेनेशन था और हम लोगों ने ये जल्दी ही कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे पूरी बुक भी। और अगर आप लोग कहेंगे तो इसके क्वेश्चन आंसर्स भी हम लोगों को लेके, हम लेकर के आएंगे। तो कैसा लगा वीडियो बताइएगा, अच्छा लगा तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। Thank you.